अटल भूजल योजना के अंतर्गत आज जयपुर में राज्य कार्यक्रम प्रबंधन इकाई भूजल विभाग की ओर से प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में विषय विशेषज्ञों ने विभिन्न सत्रों में भूजल प्रबंधन और राजस्थान को देखते हुए सामने आ रही चुनौतियों पर विस्तार से चर्चा की। इस मौके पर जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री कन्हैया लाल चौधरी, शासन सचिव डॉक्टर समित शर्मा सहित कई वरिष्ठ भूजल वैज्ञानिकों ने अपने विचार प्रस्तुत किए।
उसका किस तरह से क्रियान्वित करें, उसमें कोई कमी है तो उसको कैसे सुधार करें और कोई ऐसी ठोस योजना बने जिससे आने वाले समय में, क्योंकि अभी पानी का जो दोहन हो रहा है वो लगभग 148 परसेंट हो रहा है। अगर हम रिचार्ज की बात करें तो लगभग 100 परसेंट रिचार्ज, तो लगभग 50 परसेंट ज़्यादा दोहन होने लग गया। ये बहुत बड़ी समस्या है। हमारी सरकार उसके ऊपर कानून बनाने जा रही है जिससे कोई भी दोहन करे तो उससे पहले लाइसेंस लो। विशेषकर हम एग्रीकल्चर सेक्टर को हम छोड़ेंगे, एग्रीकल्चर में हम किसानों को कोशिश करेंगे कि उनको ऐसी फसल बोने की सलाह देंगे जिससे कम पानी लगे और बेनिफिट उससे ज़्यादा हो।
अटल भूजल योजना बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और मैं समझता हूं अगर पूरे देश में सर्वाधिक आवश्यकता इस योजना की किसी को है तो वो राजस्थान के लिए है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब नई सरकार ने अपना कार्यभार संभाला था तो अटल भूजल योजना सातवें नंबर पे थी और देश भर के सात राज्यों में ही योजना चल रही है। पर जो विभाग के अधिकारी हैं, जो पूरी टीम है, इन्होंने प्रयास करके पहले चौथे नंबर पे और हम उसमें देश भर में अब तीसरे नंबर पे आ गए हैं। और इसमें बहुत सारे जो पीजोमीटर्स हैं वो कंस्ट्रक्ट किए गए हैं। जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उसमें प्रत्येक ग्राम के लिए वाटर सप्लाई का जो मैप होता है, जिसको वाटर बैलेंस मैप हम बोलते हैं, जिसमें कि पानी की आवश्यकता कितनी है और पानी की उपलब्धता कितनी है, डिमांड और सप्लाई के बीच में जो गैप है वो कितना है, फ्यूचर में कितनी डिमांड आएगी, इस सबको ध्यान में रखते हुए ये मैप्स बनाए गए हैं। और फिर इसके लिए आर्टिफिशियल रिचार्ज स्ट्रक्चर से वो बनाए गए हैं।